सर्दी के मोसम में अपनी सेहत का ध्यान रखना बहुत जरूरी है ऐसे में अपने खान पान का सही तरीके से ध्यान ना रखना आपकी सेहत पर भारी भी पर सकता है तो आज हम बात करेंगे मेथी की क्योंकि मेथी की किंती सूपर फूट्स में होती है मेथी के पत्ते हो या इसके बीच दोनों औश्दिय गुणों से भरपूर होते हैं आईरुएद में मेथी का इस्तेमाल कई रोगों की दवाओं को बनाने में भी किया जाता है सर्दी के मोसम में विटामिन A, विटामिन C, कैलशियम, आईरन, फाइबर और पोटाशियम से भरपूर मेथी का साग आपको असानी से कमदामों में मिल जाएगा मेथी का साग खाने से सेहत को अनेक फायदे मिलते हैं सचकों की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मेथी खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं लेकिन इससे पहले अगर ये वीडियो आपको बहुत पसंद आ रही हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कोमेंट करना ना भूले तो आपको बता दे कि सर्दी के मौसम में कहीं लोगों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है ऐसे लोगों के लिए मेथी का साग बेहत फायदे मद है मेथी के साग में फाइबर और एंटी ओक्सिडेंट की मात्रा भरपूर होती है जो पाचन से जुड़ी समस्याओं को कम करने में आपकी मदद करेगा जो लोग कब्स, गैस और अपच से परिशान रहते हैं वे मेथी के साग का सेवन जरूर करें इतना ही नहीं मेथी की सबसे बड़ी खुबी जानकर आप चौक जाएंगे मेथी का साग बालों को इलिए बेहत फायदे मंद है जो लोग मेथी खाते हैं उनके बालों की समस्या भी दूर हो जाती है मेथी में पोटाशियम, आयरोन और नाइट्रोजन बालों की हेल्थ बेहतर करने में मदद करता है जिससे बाल मजबूत होते हैं और तूटने बंद हो जाते हैं इसके साथ ही मेथी के सेवन से स्किन को भी बेहत फायदा मिलता है अब आद करते हैं उन लोगों की जो भुटापे से परिशान है तो आपको वदादे की सर्दी के मौसम में कहीं लोगों का वजन बढ़ जाता है ऐसे में मेथी का साग वजन कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर होती है जो भोजन के पाचन में मदद करता है मेथी में फाइबर जादा और कैलोरी कम होने के चलते भूग जल्दी नहीं लगती और पेट लंबे समय तक भरा रहता है मेथी के पत्तों में मौझूद एंटी ओक्सिडेंट्स बहतर करते हैं जिससे फैट बर्न असानी से होता है इसके साथ ये इसमें मौझूद डाइट्रियो फाइबर मोटापा कम करने में आपकी मदद करेगा डाइबिटीज मरीजों के लिए भी मेथी रामबान का काम करती है क्योंकि इसमें मौझूद फाइबर भरपूर होती है इसलिए इसका सेवन आपके लिए बेहत फाइदे मन्द होगा मेथी के साग में अमीनो एसिड होता है जो शरीर में बलड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद भी करता है डाइबिटीस के मरीज मेथी के साग का जूस या फिर सबजी बना कर खा सकते हैं ज्यात रहे कि मेथी के साग में विटामिन्स, मिनरल्स और अच्छी मातरा में एंटी ओक्सिडेंट मुझूद होते हैं जो शरीर को कई परकार के रोगों से बचाने में मदद करते हैं इसलिए सर्दियों के मोसम में मेथी के साग का सेवन जादा से जादा करें जो आपकी सेहत भी सुधारेगा और आपका ध्यान भी रखेगा उमीद है सचकों की सेहत से जुड़ी जानकारी हमारे दर्शकों के लिए बेहत फायदे मद होने वाली है तो इस खबर को जादा से जादा लाइक कर दें और कोमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें